नमस्कार दोस्ते में तो चलिए हम लोग बात करेंगे आपकी इस क्लास में एक बहुत ही मात्पून आर्टिकल के बारे में यह आपका आर्टिकल COVID-19 के दवरान संसत की क्या भूमिकार ही है उसके बारे में लिखा गया है तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे देश का हाल कुछ अच्छा नहीं रहा है आप सोचीं कि अच्छा है चैलाग कितने चैलाग चारजार 641 केस हो चुके हमारे देश में और आप कह सकते हैं कि लोगडाउन सक्सिज नहीं रहा है आपके देश का कोई भी मिनिश्टर या पिदान मंद्री साब कहते रहें लेकिन हकीए तही रहा है कि पूरे तरह से सक्से नहीं रहा है इसमें बहुत कमिया देखी गई और आप सोचिए कि आपके देश में जितना सक्ति साली लोगडाउन लगाए गया था अगर इसे का पालन सही से हो जाता तो अभी तक केस खतम हो जाते पूरी तरह से समझ रहे हैं कि घासे वाहर नहीं निकलने दिया गया फिर भी आप सोचिए कहीं ना कहीं कुछ कमी देखी गई तो उसी संसत की बात की जा रही है तो देखते हैं क्या-क्या इसमें बता जा रहे हैं कोविद-19 महारी से जूचते हुए कई महीने बीच चुके हैं लेकिन इस दोरान भारती लोगतंत की म खुद रखना है सरकार आपका ख्याल नहीं रखेगी उसमें साफ कर दिया है और यह कोरोना अब लंबी रेस है आपके साथ इसकी तो डबलू-एचू भी बोल चुका है कि अभी ये अपनी पीक पर नहीं पहुंचा है आने कि सबसे बुरी स्कृटी अभी आने बागी है त जब तक बैक्सीन नहीं आ जाती है तब तक गहसी मत निकलिए जो काम है अगर तो जरूरी है तभी निकलिए अपनी पूरी वेवस्ता के साथ सुरक्षित इस्तिती में निकलिए संसद संसद भारा सरकार का विधाई अंगे बारती समिधान में संसदी पिडाली अपनाए जाने की कारण देश की लोकतांत्रिक व्योस्ता में संसद एक विशिस इस्थान रखती है बारती समिधान की बाग पांच में संसद के गठन सरचना अवधी विशेस अधिकार सक्त पिक्रिया आधी के बारे में बैडन किया गया है संसप के तीन अंगे कौन कौन सी भारत की राष्ट पती राज्य सभा इसे दुद्य सदन कहते हैं उच्छे सदन या फिर कांसिल ओप एस्टेट्स लोगसभा यह पिथम सदन है लोगपिरिय सदन या फिर इसे निम्न सदन कह करते हैं its house of the people राष्ट पती होता है इसे आपकी लोगफ और विधान सभा की निरवाज़िस सदस मनूनिठ चैनट करते हैं इसका यानि की वज़फशन चुनते हैं राटपती को लेकिन राज सभा की जो सदस होते हैं इन्हें आपकी विधान सभा की सदस चुनते हैं कौन एमली चुनते हैं ठीक है और लोगसभा सदस होते हैं इन्हें आपकी डारेक्ट जनता चुनती हैं ठीक है लोगसभा सदस होता है और लोगसभा का जो अद सदन्साइब करते हैं जब कि अध्यक्ष तरन के पूर अधिकार का पितिनेदित करता है लोकसभा अध्यक्ष को संसदिय लोकतंत की परंपराओं के सचे अभीभाबक की रूम में देखा जाता है लोकसभा की नीमों के अनुसार सदन का नेता या फिर पिधान मंत्री से है यदि वह है लोकसभा का सदस हो तो इस पेकार राजसभा में सदन का नेता पिधान मंत्री जो द्वारा नामित कोई ऐसा मंत्री होता है जो राजसभा का सदस हो ठीक है एक बात हमेशा याद रुखि राज्यसभा का जो सभापती होगा वो आपका राश्टपती होगा वो राज्यसभा का सदस नहीं होगा लेकिन जो पुख सभापती होगा वो आपका राज्यसभा का सदस होगा एक बात यहां नोट कर लेगे ठीका संसत किसी भी किसी सदन में उनकी उसकी कुल संख्या से कम से पितिसर सीटें हासिल करने वाली सबसी बेपक्षी पायटी का नेता सदन में बेपक्ष का नेता कहलाता है यानी कि आपके पास सो सीटें उसमें से अगर आपको दस सीटें हैं आपके पास तो आप बेपक्ष की नेता कहलाएंगी लेकिन आप देखते हैं कि सोलेवी और सट्य inappropriate Music doctrine लोग सेथ में किसी का कोई भी पर चुंधा नहीं इसका मुख्यकार सरकार की नितियों की रचनातमर का लूचना करना है तथा बीकलपिक सर्कार्य लोक सबाऊर राजसरभा में ब瞌क चेंद अ कुबर सboo tout सतंतर में बैधानिक दर्जा दिया गया विपक्ष के नेता को क्यमिनीट मंत्री के सम्मख कक्ष, बेतन, भक्ति, सु विधायें उपलब्द होती हैं जो विपक्ष का नेता होता है संसत के प्रमुख कारियों की बात के नेता देश की विवस्था चलाने ही तू बिविन ने पिकार के कानूनों की आवस्सक्ता होती है जने केंदी ये विधाय का ये अपर संसत द्वारा बनाया जाता है संसद संसदिये कारवाही के बिविद सादनों के द्वारा कालवालिका आमबोलचाल में सरकार की जवाब दही क्यों सुनिचित करता है संसद सदस पूरे देश के अलग-अलग हिस्सों से आते हैं अता है वो आपने संसदिये चेत्रों के, चेत्के मुद्रों को संसद में उठाती है, यानि कि जो संसद कहां सदस जहां से चुना जाता है, उसी चेत्र की मतलब देखवाल करता है, वहीं कि जो मुद्दे रहते हैं, उन्हीं को उठाता है संसद में, संसद में राष्टी वाहत की विशाओं इपन मुद्दों पर सार्थक चर्चा होती है विशाओं पर सरकार की क्या प्रगती है यह भी जानने को मिलता है सरकात अर्थात कार्वाल्गा की खर्चों को संसद द्वारा स्विक्ति प्धान की जाती है एक बात आपसे पूचेगे उत्तर विदेश का पोधारन ले लिए या आपके अस्ती कितने हैं अस्ती हैं लोकसभासदस एक तीस हैं आपके राजसभासदस उसके बाद 403 के करीब हैं आपके लोक राजसभासदस आप सोचिए सूनों सूद्र ने जो काम किया है अगर ये नेता करते आके तो मुझे नहीं लगता है कि कोई इंसान मरता भूंक से या फिर रेल की पटरी पर आके मरता या फिर राय च आपका काम है कि बड़ सरकारें बनाना गेराना किसके साथ मिलना है किसके साथ क्या करना है वो सरकार का काम है आपका काम रहे गया है जंता का काम सरे बोर्ट देना उसके बाद आपका कोई महत्त नहीं है उनकी नजरों में समझ में आए और कोविद-19 ने आएगी कोरोना व इसनी ऐसियत नहीं है कि कोई निता आपसे डारेक्ट मुसीवत के समय में मिले इसलिए पड़ोची उसी हमेशा समद्ध अच्छे रखें ठीक है और अपनी दंपर निकलें जहां भी निकलें विसलिशन की बात करें कुछ महीनों से देश कोविद-19 का महामारी का सामना कराया है इस दरम्यान देश ब्यापी लोगडाउन ने लोगों की समक्ष आर्धिक से लेकर अन्य पेकार की समास्याय उत्पन किये विसे सब्गों का मनना है कि इस सितिती में संसत को सत आयल जित करन अती आवस्यक था लेकिन ऐसा नहीं हुआ है जो से इस महत्तपोंड संस्ता की कारवाली का परफिसिन चिन लगाता है कि संसद चलाने के छोड़ी आपने किसी मंत्री या विधाय को रोड पर चलते हुए मजदूरों की मदद करती हुए नहीं देखा हुगा या कोई गरीब मर रहा है उसकी बिधान सवा में चेत में हुग या फिर लोग सवा चेत में हुग संसदी चेत में हुग कोई कहीं नहीं निकला, घर से बाहर नहीं निकले ठीक है? अब मैं किसी की प्रक्टिकूल और बुराई नहीं कर रहा हूँ फिर चाहे आपके किसी भी पार्टी का मेंबर हो कोई आपको रोड़ पर देखाई नहीं दिया है यह हमारे देश के दुरभाग है हमारे देश का और जंदा का इससे बुरी स्थिती कभी नहीं आ सकती है ठीक है? कैंसरकार ने COVID-19 महामारी के प्रसार को रोखने ही तू आपदा प्रबंदन अधिनियम 2005 के तह लोगडाउन लगाया था क्योंकि बात में महामारी को रोखने ही तू अन्य कानून नहीं है विसेस अगों का कहना है कि अब लोगडाउन पहली बाल लगाया गया था उस समय संसत का चल रहा था तो संसत COVID-19 महामारी के संबंद में एक विसेस कानून को पारित कर सकती थी कि दुर्भागे से ऐसा नहीं हुए एक बात आप लोग हमें सा याद रखें समझ लिए कि आज जो आप कर रहें वो कल इतिहास में उसका चैचा हुई उस पर बात नहीं की जाएंगी और उसके बात आप पर लानत ठहराए जाएगा कि आप लोग ऐसे थे हमारी बीडी हम लोग ऐसे थे हमें लोग दिगगा रहेंगे आज जो आप लोग नहिरू को पंडि जवाहला नहिरू आपके गांदी जी हो गए इसे नेताओं को आप लोग गाली देते हैं ऐसा ही एक समय पर आने पर इनसे बुरी उनकी इस्ति ही ठीक है गांदी जी नहरू साहब की और सुवाश्चेंद भौ साहब की इन सभी नेताओं की बहुत इस्तिती है और साइद वो अपनी उनकी आत्मा ने जो किया अच्छा क लेकिन आप एक बास समझ लेजिए हम लोग कभी अच्छा नहीं कर रहें एक समय आएगा हमारी पीडी आएगी उसके बाद देखना धिकारे जाएंगे हम लोग क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा है रोड पर जब कोई माँ बच्चे को जनम दे रही हो तो क्या इतियास म क्योंकि आप देखते हैं जो भी होता है आज इतियास बनता है कोविड-90 महामारी के दर्मियान कारिपालिका ने कई मात्पूर्ण वद्वों पर नेड़े लेकिन इस सभी संसद नेड़े संसद की समीच्छा से बारे क्योंकि लोगडाउन की इस्तितिती में संसद का सथ आ यह दार्णरासी भारती अत्विस्था को सुद्रणता पिदान करने हो इत्तु गोसित की गई है किन्ती जो बिसे सग्ग है उनका कहना है कि भारती समीधान में निस संसद मोक्ता लोकसावा को राष्टिय वित्त की निंतक यह विशिष्ट सक्तियां सोबी हैं देश की कारि मंजूरी के धन बैय करने का अधिकार नहीं है इस सेतु पितेगबर्स्त वित्त मंत्री द्वारा लोकसावा में इसकी मंजूरी के लिए बजट पिस्तुत किया जाता है इसके साथ ही लेखा समती एवन प्राकलन समती तथा नियनतक एवन महालेखा परिक्षक बैय की वैद अध्यादी दिखाई दिए लेकिन इस सब्साओं पर संसद में किसी भी पेकार की चल्चा नहीं हो पाई है क्योंकि सत्य का आयोजन नहीं हो सकता है कोविद-19 के आने से पहले आने से कुछ अच्छी हमारे साथ चल्चा बाते हैं जैसे हमें मालू चल गया कि कौन हमारा हित्यसी है कौन नहीं सेमेकों यानि की मजदूरों गरीवों का कौन सही में बलाई करने बाला है कौन नहीं स्वास्त चित क्या बेवस्ता देख सकते है कि ओजागर हो गई कि क्या स्वास्त की कमिया है हमारे में नेता भासड दिया करते हैं कि हमारे पास इतना अनाज उपलब दे कि 5 साल तक हम जंता को वैठा की खिला सकते हैं कोई कहता था तीन साल के लिए इस महमारी के दोना पता चल चपा है कि कौन कितने पानी में था ठीक सब्सक्राइब निताबी सरकार के उन मुद्दों की और ध्यान आकर्शित करता है जिन पर कोविद-19 महामारी एबंग लोगडाउन के दोरान सरकार से चूक हुई है कोविद-19 महामारी के पहले भी संसाधी विवस्ता में अन्य चौनोतियां मित्मान थी लोगसभाद ध्यक्च पर समय समर्व यह रोप लगता है कि उनकी नेड़ाय सत्ताधारी पार्टी की तरफ अधिक जुकाव रहता है अन्य देशों में देखिए आप लोग बेटें में जिस समय लोगसभाद ध्यक्च बनेगा उसी समय अपनी पार्टी से इस टीपाद देगा और जग तक वो लोगसभाद का चुनाओ यानि कि छेत से अपने चेत से चुनाओ लड़ीगा उसके खिलाब किसी भी पार्टी का कोई भी मेंबर नहीं उतारा जाएगा किससे इस य अभी लोग सबात देक्षे बिपक्च की तरफ अगर बोलने लग जाए तो अंगलीवार इसकी सत्ता धारी जो पाटी है जिसका जिसका जिस सदस है वो इसका टिकेट काट देगा तो समझ रहे हैं हम हमारे साथ यही तो होता है कि आप सोचिए कि वो उसी का पक्च लेगा ना जिसे उससे कुछ मिलना हो पिधारमंद्री या पिधारमंद्री द्वारा नामे दोनों सदन की नेता की कारपिणाली पर भी सवाल उठाएगे संसत हज़त्सों पर ऐसे भी आरोप लगते हैं कि सदन में बोख पिस निकाल सू निकाल आधी के दोरान उस तरह की मुद्दे उठाते हैं जिनसे उनका राजनितिक हित सह सकें किसी भी तुद्रण राजनितिक बिवस्था के लिए एक मजबूर बेपक्च का होना अतिया हो सकें लेकिन संसत में बेपक्च के नेता की भूम क्या भी समय के अनुसार कमजोर हुई है दूसरे देशों की संसत की बात करें तो जहां एक तरव भारती संसत कोविद-19 महमारी के तौरान अपने कारियों यो जिम्बेदारियों के विति बेपरवा है वह इन दूसरी तरव कनाड़ा बेटेंड फ्रांस अर्जेंटीना इटली न्यूजिलेंड और अस्टेलिया व में चुक हैं वह संसलिये संसर में संसर में ही आकर सामिल हो सकता है जो भी सदस्ध कहीं माकड़म के माद्याम से रहाधा से जुड़ना चाहता है तो यह ऑइभी कर सकता है हमारे बारत में भी हो सकता था अब आपके पास बी आई भी फॉन सुगधा है आप सोचिए तो आप वीडियो कॉंफरेंसर्ण द्वारा भी तो हो सकती थी बैटक नहीं हो सकती थी लेकिन बुरी हाला थे को सट करें तो इसमें सुझाओ क्या हो सकते हैं बारत की समिधार में माना नहीं कि कि आगया में कि संस्था का सथ वीडियो और रख नहीं किया जब जासकता है जब हम विश़्ुकां सबसे बड़ी लोक्तारीजम नहीं सब्सक्राइब बढ़ जाते हैं कि संसत जैसी अतीम अत्पूंड लोगतांत्रिक संस्था का वीडियो कॉंस्पेंसिंग आधी के मात्यम से सत्ता आजित कराएं भारत का एनफोर्मेशन टेकनोलोजी आईटी धाचा काफी मजबूर थे भारत को दुनिया का आईटी हब माना कि इस उस्तिती में संस्था सत्य वीडियो कॉंस्पेंसिंग के द्वारा आसानी से vibration किया जा सकता है बीडियो कॉंस्पेंसिंग से संसी के सत्य के Kennedyафट कुछ लोग सुरक्षा संबनी चिंताय जाय करते हैं तो इसके विपरीर विसेसरगों का कहिना है कि जब संसत की कारवाईयां कारवाईयों को टेली वीजन पर पिसारित किया जाता है संसाधिये संतियों को भी वीडियो कॉंफ्रेंसिंग की मदद से जुड़ा जा सकता है इन संतियों को अतरिक्त सुरक्षा पिदान की जाने चाहिए ताकि इन पर साइबर अटेक की गुल जाइस ना के वरावर हो सके क्योंकि कुछ संतिया अती महत्पूर रख्तियों से जुड़ी होते हैं इसमें निसकासता क्या कह सकते हैं कोविद-90 महामारी में लगबाग सवी चेत्रों को महिल चोकसे वरोग से प्रभावित कियां इन के समक्ठ बिवित चौणवतियों को बन किया घया है इनुनकियां इसपास्टार सबीर अंगों कारिपालेंट का विदय का नियाइकालेंटे की आवस्तियों करने की संसत्की एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए कि जनता हमारे देश की बहुत भूली है बिचारी उससे मतलब समझती ही नहीं कुछ लेकिन आप संचिए कि केरल सबसे बहतर इस्तिधि में सेक्षा में देख लिजें लेन आप नपर रहे कि हम अंधर्वक्त नहीं संग्जमें है कि हम सतर साल कोंगरिस को बाई देते आया ह। इसी बक्ती में कि हमारे दाब बाफ दादा पर नत जुड़े हुये हैं। पर हमने बीजेभी की बक्ती सुनों की तो यही कारण ने कि हमारे बाफ maar दादा ईसी गरीए में मर चुके और सिक्षा की आभाव में और हम रहेंगे इसी में और आने वाली हमारे भी इसी में मर रहेंगे टीन केरल आप कभी जाकर देख सकते हैं वो इस्तिती उसके बारे में पढ़ भी सकते हैं सरच करिए आपके पास इतनी सुखदा हैं तो यह यह यूटूब गूगल आप सरच करिए वहां की वेवस्ता को आपको पता चल जाएगा किया वेवस्ता चाही हुए लगे रहिए अपने भक्ती में अगर आपको अलगता है यह अच्छे हैं तो यह भी अच्छा है ठीक है